हेलो दोस्तों, मैं कुंदन कुमार आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel villagers concept में स्वागत करता हूं। तो जैसा कि दोस्तों मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि अगला जो वीडियो बनाएंगे वो उसका जो टॉपिक होगा वो होगा भारतीय राज्य एवं उसके वर्तमान राज्यपाल। ठीक है, तो उसी सिलसिले में ये वीडियो लेके मैं दोबारा आ गया हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो कृपया चैनल को पहले सब्सक्राइब करें, कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें और अपने दोस्तों में इसको शेयर ज़रूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं इसी के साथ आज का वीडियो। तो इसमें सबसे पहले जो राज्य है वो है आंध्र प्रदेश, और आंध्र प्रदेश के जो वर्तमान राज्यपाल हैं वो है श्री न्यायमूर्ति एस अब्दुल नज़ीर। एस अब्दुल नज़ीर आंध्र प्रदेश के वर्तमान राज्यपाल है। उसके बाद है अरुणाचल प्रदेश, और अरुणाचल प्रदेश के जो वर्तमान में राज्यपाल है वो है lieutenant general Kaivalya Kaivalya Trivikram Parnaik. Lieutenant general Kaivalya Trivikram Parnaik Arunachal Pradesh के वर्तमान राज्यपाल हैं। उसके बाद है अगला राज्य वो है असम, और असम के वर्तमान राज्यपाल है श्री गुलाब चंद कटारिया। कौन है? श्री गुलाब चंद कटारिया है असम के वर्तमान राज्यपाल। उसके बाद जो नेक्स्ट है वो है बिहार, और बिहार के वर्तमान राज्यपाल है श्री राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर। बिहार के वर्तमान राज्यपाल श्री राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर जी हैं। ठीक है, उसके बाद आइए अब नेक्स्ट राज्य देखते हैं। नेक्स्ट जो है वो है छत्तीसगढ़, और छत्तीसगढ़ के वर्तमान राज्यपाल है श्री विश्वभूषण हरिचंदन। उसके बाद है गोवा, और गोवा के वर्तमान राज्यपाल है Shri P S Sreedharan Pillai. Next जो हमारे राज्य है वो है गुजरात, और गुजरात के वर्तमान राज्यपाल है श्री आचार्य देवव्रत। उसके बाद है हरियाणा, और हरियाणा के वर्तमान राज्यपाल है श्री बंडारू दत्तात्रेय। उसके बाद है हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश के वर्तमान राज्यपाल है श्री शिव प्रताप शुक्ल। शिव प्रताप शुक्ल हिमाचल प्रदेश के वर्तमान राज्यपाल हैं। ठीक है, उसके बाद जो नेक्स्ट है वो है झारखंड। झारखंड और झारखंड के जो वर्तमान राज्यपाल है वो है श्री सी पी राधाकृष्णन। कौन है? श्री सी पी राधाकृष्णन झारखंड के वर्तमान राज्यपाल है। उसके बाद नेक्स्ट है कर्नाटक, और कर्नाटक के वर्तमान राज्यपाल है श्री थावरचंद गहलोत। श्री थावरचंद गहलोत कर्नाटक के वर्तमान राज्यपाल हैं। उसके बाद है केरल, और केरल के वर्तमान राज्यपाल है श्री आरिफ मोहम्मद खान। उसके बाद मध्य प्रदेश, और मध्य प्रदेश के वर्तमान राज्यपाल है श्री मंगू भाई छगन भाई पटेल। मध्य प्रदेश के वर्तमान राज्यपाल है श्री मंगू भाई छगन भाई पटेल। उसके बाद है महाराष्ट्र, और महाराष्ट्र के वर्तमान राज्यपाल है श्री रमेश बैस। ठीक है, उसके बाद जाके देखते हैं अगला स्टेट, और वो है मणिपुर। मणिपुर के जो वर्तमान राज्यपाल, मणिपुर के वर्तमान राज्यपाल है सुश्री अनुसुईया उइके।
सुश्री अनुसुईया उइके मणिपुर की वर्तमान राज्यपाल है। उसके बाद नेक्स्ट है मेघालय, और मेघालय के वर्तमान राज्यपाल श्री फागू चौहान। श्री फागू चौहान मेघालय के वर्तमान राज्यपाल, ये इसके पहले बिहार के राज्यपाल थे। उसके बाद जो नेक्स्ट है वो है मिजोरम, और मिजोरम के वर्तमान राज्यपाल है डॉक्टर कंभमपति हरिबाबू। डॉक्टर कंभमपति हरिबाबू मिजोरम के वर्तमान राज्यपाल हैं। उसके बाद है नागालैंड, और नागालैंड के वर्तमान राज्यपाल है श्री ला गणेशन। श्री ला गणेशन नागालैंड के वर्तमान राज्यपाल है। उसके बाद है ओडिशा, और ओडिशा के वर्तमान राज्यपाल है प्रोफेसर गणेशी लाल। प्रोफेसर गणेशी लाल ओडिशा के वर्तमान राज्यपाल है। उसके बाद आइए अब नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है पंजाब, और पंजाब राज्य के जो वर्तमान राज्यपाल है वो है श्री बनवारी लाल पुरोहित। नेक्स्ट है राजस्थान, और राजस्थान के वर्तमान राज्यपाल श्री कलराज मिश्र। उसके बाद नेक्स्ट है सिक्किम, और सिक्किम के राज्यपाल हैं श्री लक्ष्मण प्रसाद आचार्य। उसके बाद है तमिलनाडु, और तमिलनाडु के वर्तमान राज्यपाल है Shri R N Ravi. Shri R N Ravi Tamil Nadu के वर्तमान राज्यपाल है। उसके बाद है तेलंगाना, और तेलंगाना के जो राज्यपाल हैं अभी वो है डॉक्टर तमिलिसाई सौंदरराजन। डॉक्टर तमिलिसाई सौंदरराजन तेलंगाना के वर्तमान राज्यपाल। उसके बाद आइए अब देखते हैं नेक्स्ट स्टेट कौन सा है। नेक्स्ट है त्रिपुरा, और त्रिपुरा के वर्तमान राज्यपाल है श्री सत्यदेव नारायण आर्य। उसके बाद है उत्तर प्रदेश, और उत्तर प्रदेश की वर्तमान राज्यपाल है श्रीमती आनंदीबेन पटेल। श्रीमती आनंदीबेन पटेल उत्तर प्रदेश की उत्तर प्रदेश के वर्तमान राज्यपाल हैं। उसके बाद है उत्तराखंड, और उत्तराखंड के जो वर्तमान राज्यपाल हैं वो है lieutenant general Gurmeet Singh. Lieutenant general Gurmeet Singh Uttarakhand के वर्तमान राज्यपाल हैं। ठीक है, और सबसे लास्ट में पश्चिम बंगाल, और पश्चिम बंगाल के वर्तमान राज्यपाल है doctor C V Anand Bose. Doctor C V Anand Bose Paschim Bengal के वर्तमान राज्यपाल है। ये तो हो गया अट्ठाईस राज्य के राज्यपाल। उसके बाद जाके अब जो नेक्स्ट है वो हम लोग देखेंगे जो केंद्र शासित प्रदेश है वहाँ होता है, कहीं कहीं पे होता है एलजी और कहीं पे होता है एडमिनिस्ट्रेटर, जिसको कि प्रशासक बोला जाता है, और एलजी को उपराज्यपाल बोला जाता है। तो आइए देखते हैं जो हमारे आठ केंद्र शासित प्रदेश है उसके वो कहाँ पे प्रशासक है और कहाँ पे एलजी है। आइए देखते हैं।
आइए अब देखते हैं लेफ्टिनेंट गवर्नर तथा प्रशासक। हमारे देश के जो आठ केंद्र शासित प्रदेश है उसके कहाँ कहाँ पे गवर्नर, लेफ्टिनेंट गवर्नर है और कहाँ कहाँ पे एडमिनिस्ट्रेटर यानी कि प्रशासक है। तो इस सिलसिले में सबसे पहला जो केंद्र शासित प्रदेश है वह अंडमान और निकोबार द्वीप, और उसके जो वर्तमान में लेफ्टिनेंट गवर्नर या यूँ कहें कि उपराज्यपाल हैं वो है admiral D K Joshi. Admiral D K Joshi वर्तमान में अंडमान और निकोबार द्वीप के लेफ्टिनेंट गवर्नर है। उसके बाद अगला जो केंद्र शासित प्रदेश है वह है चंडीगढ़, और चंडीगढ़ चंडीगढ़ के जो वर्तमान प्रशासक यानी कि एडमिनिस्ट्रेटर है वह है श्री बनवारी लाल पुरोहित। श्री बनवारी लाल पुरोहित वर्तमान में चंडीगढ़ के प्रशासक हैं, ठीक है। और उसके बाद जो नेक्स्ट है वो है दादर और नागर हवेली और दमन और द्वीप, और उसके जो प्रशासक है वो है श्री प्रफुल्ल पटेल। श्री प्रफुल्ल पटेल दादर और नागर हवेली और दमन और द्वीप के प्रशासक है वर्तमान में। उसके बाद है दिल्ली, दिल्ली राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र, जिसको कि एनसीआर भी बोला जाता है। क्या बोला जाता है? एनसीआर यानी कि नेशनल कैपिटल रीजन। और उसके जो लेफ्टिनेंट गवर्नर उपराज्यपाल है वो है श्री विनय कुमार सक्सेना। श्री विनय कुमार सक्सेना दिल्ली राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र के अभी वर्तमान में लेफ्टिनेंट गवर्नर है। उसके बाद जो नेक्स्ट है वह है जम्मू और कश्मीर यूनियन टेरिटरी। जम्मू और कश्मीर जो केंद्र शासित प्रदेश है उसके वर्तमान में जो लेफ्टिनेंट गवर्नर या उपराज्यपाल हैं वो है श्री मनोज सिन्हा। कौन है? श्री मनोज सिन्हा है लेफ्टिनेंट गवर्नर जम्मू और कश्मीर के अभी वर्तमान में। उसके बाद जो नेक्स्ट है वो है लक्षद्वीप। लक्षद्वीप केंद्र शासित प्रदेश और उसके जो वर्तमान में अभी प्रशासक है वो है श्री प्रफुल्ल पटेल। श्री प्रफुल्ल पटेल। उसके बाद जो अगला केंद्र शासित प्रदेश है वो है पुडुचेरी, और पुडुचेरी के जो वर्तमान में लेफ्टिनेंट गवर्नर है वो है डॉक्टर तमिलिसाई सौंदरा राजन। कौन है? Doctor Tamilisai Soundararajan lieutenant governor है पुडुचेरी के। इनको अभी अतिरिक्त प्रभार यहाँ का मिला हुआ है। और सबसे जो लास्ट में केंद्र शासित प्रदेश है वो है लद्दाख, और लद्दाख के जो अभी वर्तमान में लेफ्टिनेंट गवर्नर है वो है ब्रिगेडियर श्री बी डी मिश्रा। कौन है? ब्रिगेडियर श्री बी डी मिश्रा, ये सेवानिवृत्त है और लेफ्टिनेंट गवर्नर अभी वर्तमान में लद्दाख यूनियन टेरिटरी के। तो ये था हमारे देश के जो आठ केंद्र शासित प्रदेश है उसके उपराज्यपाल और प्रशासक, ठीक है। तो अगर ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें और अपने दोस्तों में इसको शेयर इस वीडियो को ज़रूर करें। तो फिर से नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद।